हम कि कि अध्य बनी डिस्कॉस एलेक्रिकल प्रोपर्टीज तो एलेक्रिकल प्रोपर्टीज तो इस से पहले रूडप में जाते हैं फिजिक्स में हम में पता है कि रिजिस्ट्रेंज का हमला र इकविल्स का फ़र्मला र इकल्स स्रेंस का फर्मला र इक पॉस्ज लो एक टीभिट्टीए कि पहुता है डिर सिच का ऀुपचिय होतं है ऐलेक। वह तो इस पॉर्षिन पर आते हैं अब आर इकोल्स टुए और इस पॉर्शन सिग्मा एक़िए अब प्रें यह पॉर्षिन यहां पे आर इंटल ब्रेंट यहां पे आर किन्टो हे यह पॉर्षिन आर जहाँ हम इस कर धे, बाधल धालंस के भी लागिए अधर डिया, ओनाale, आधर चला गया, तो अभी इसका उनिएट चला दिखते है, यूनिट और शिगma, पोर्शन, यूनिट यूनिट और सिकमा, यूनिट ऑफ सिकमा, वूर्शन ऑफ कंडाक्टिवीडी, ओंके, रिजि तो स्दूब होगे तो ये बोक्स में निए दूझवाय तो ये एकोस्ट में इंवर्स और नहीं एसे हो में एक परने होगे मुझे तो छी एक वे दो चुने दुए उनिवर्स तो स्दूब परने हो गये ज़ुए टो नहीं अगर नहीं पड़े हो तो आगी पड़े हो कि लास सेकेंड में ही क्लास 12 में पड़े हो ओम इंबर्स एंड मिटर इंबर्स ठीक तो अभी देखते है जड़ा समझों अगे नेक्स्ट इसको नोट कर देना अच्छे से ये सादा पॉर्शन नोट कर रहा है नेक्स्ट अब हमें कंडक्टिविटी एलेक्टिकल प्रोप्रिटी इस सॉलिड कितने क्यों इसको समझेंगे नेक्स्ट अभी पहले सम्झेंगे इंच्छा दाइक शॉडियम मैंनेशियम ए हैं एंग्सटियम एंग्सियान फूरीं ट्री चासे अच्छा कंडुक्टर कॉंसा है है तो अगर हम देखेंगे तो इससे 271 इसे 282 हूं इसका 283 ये पॉर्शन है तो इसका वालेंस इलक्ट्रन रहन होता है इसका इंतना ज्यादा वालेंस फ्लिक्टरोगा यह टैज सुष्ट में था था चानबूर को यह तो इन थीह में सबसी अच्छा जो प्रक्टर दो सकते ह हिए Numerson नीम इसा रित्स रहांगा मैंच होगा मैंचые चैवे पूरस डुर्ण हर आध कि चुस्क रहा है when ?. 的निया पूरसन घ्रकाण होता है ज्मच्छ जिई सबस्कों कि अन टूर्ण hiceलैट्रीसी और इसमें भी एक रिजन है, अभी दो बैंड होता है, अभी कुछ लिखना मत, अभी सब समझना, इसे बैंड होता है, एक होता है, ऐसे यह दो बैंड, this is conduction band, c-o-n-d-u-c-t-i-o-n, conduction band, इसको हम सॉटकर में c-v लिखते हैं, c-o-n-d-u-c-t-i-o-n, conduction band, इसको भी लिखते हैंगे, तो अभी मेटल्स के केस में क्या होता है, in the case of metals, in the case of metals, में क्या होता है, these two, यह conduction band and valence band, दोनों एक दुश्रे को overlap करके रहते हैं, दोनों एक दुश्रे को overlap करके रहते हैं, this is conduction band, and this is valence band, दोनों एक दुश्रे को overlap करके रहते हैं, तो electrons यहाँ, valence band में electrons है, तो it can easily pass into the conduction band, the electrons can easily pass into the conduction band okay and जब तक electrons valence band से conduction band में नहीं जाएगा तब तक वो करेंगे पाट्सवेट नहीं करेगा okay in the case of metals conduction band and valence bands both are overlapped each other दोनों एक दूश्रे के साथ overlap करके रहता है इसलिए they can easily conduct electricity but in the case of non-metal non-metal की guess में क्या होता है conduction band this is conduction band okay and this is valence band okay there is a huge gap huge gap होता है between conduction band and valence band जिसमें तो बहुत सारे लोक्ट्रोन्स होता है valence band में but it cannot go to the conduction band due to huge gap in this between conduction band and valence band okay और valence band में कितने लोक्ट्रोन्स होता है उससे मतलब नहीं है जब तक वो conduction band में नहीं जाएगा नहीं कर पाता है तो अभी समझेंगे अभी देखो इन सब को थोड़ा नोट कर लेंगे ये पोर्शन को नोट कर लेंगे और सुनों अभी समझों अब जो है solids are categorized on the basis of conductivity it can be divided into three categories solids होता है वो तीन कर दिवाट होता है first one is conductor conductor second one third one is insulator insulator and second one is semiconductor semiconductor okay तो conductor का एजाम्पल सा में पता है iron हो गया magnesium हो गया cobalt हो गया aluminium हो गया silver हो गया gold हो गया semiconductor के एजाम्पल सब्सक्राइब silicon germanium these two insulator के एजाम्पल्स तो पता है सब कुछ इंसुलेटर समरह है wood हो गया plastic हो गया plastic okay non-metals non-metals all the non-metals these are the examples of semi-adaptor oh sorry these are non-metals these are the examples of insulator तो अभी point of one conductor conductor का conductivity याद रखेंगे value दिरेक्ट याद रखेंगे conductor का conductivity होता है ranges from 10 to the power force 10 to the power 7 ohm inverse meter inverse पहला point disrupt point याद रखेंगे conductor का first point के रखेंगे इसका conductivity ranges from 10 to the power 4 रखें 10 to the power 7 ohm inverse meter inverse second point इसमें conduction band and valence band overlap each other ये conduction band and valence band एक जुश्रे के साथ overlapping करता है ये portion this is conduction band this is valence band okay यहाँ से electron it can easily move into the इसमें electron valence band से conduction band लोग कर सकता है semi-connector band okay first point conductivity its range is from 10 to the power minus 6 से लेगे 10 to the power 4 ohm inverse meter inverse 10 to the power minus 6 से लेगे 10 to the power 4 ohm inverse meter inverse second point okay इसमें क्योंगा होता है conduction band and valence band में थोरा सा gap बता है ज्यादा गाप नहीं होता है small gap in between conduction band ये small gap ठीक है in between conduction band and valence band ये conduction band and this is valence band तो electron scan जिब इसको तुरा एनरजी मिलेगा तो it can jump from conduction band sorry from valence band से conduction band में okay ये कोस होता है in the case of insulator conductivity is very extremely low 10 to the power minus 26 10 to the power minus 10 ohm inverse meter inverse okay and इस case में क्या होता है there is a huge gap in between conduction band and valence band ये huge gap होता है this is huge gap येश को फर्विलें जोल और ये वर्विलें जोलें वर्विलें जोलें this is conduction band and this is valence band electrons cannot jump from conduction band valence band से conduction band okay तो solids can be classified on the basis of electrical conduct today it can be classified into conductor insulator and semiconductor conductor का अधा touch ये बहुती हाई इंसुलेटर है इन यू को मिलन वह करें dig in the case of इसको सारड़ में प्रेटर शेली है यह साथ है संपना हॉबधerson के इससे संय कंड़िय। बीज ए ऑिजिस को के साफ ब्लते एक्ट राइस. इसको मैंने के पेटरों प्रेल के बम सोलेश एक्टा बीह परसता है इय साथ , मुंतिशे Ч recharge छोई कटECT नेक्स्स मुडियु में मिलते हैं